और श्रीगंगानगर से हमारे संवाददाता कुलदीप हमारे साथ जुड़ रहे हैं। कुलदीप, किसान आंदोलन को लेकर श्रीगंगानगर के Sadhuwali और हिंदूमलकोट बॉर्डर आज भी बंद है, क्या कुछ असर देखने को यहाँ पर ट्रैफिक पर आ, मिल रहा है और साथ ही साथ किसानों की तरफ से क्या कुछ कहा जा रहा है, आगे क्या रणनीति बनाई है उन्होंने?
देखिए, किसान आंदोलन को लेकर जिला प्रशासन ने 11 फरवरी से लेकर 20 फरवरी तक धारा 144 लगाई है।
हम्म जी
इसके साथ साथ जो तीन चेक पोस्ट हैं, हिंदूमलकोट, Sadhuwali और पतली चेक पोस्ट, इनमें से पतली चेक पोस्ट को खुला रखा गया है और Sadhuwali और हिंदूमल जो बॉर्डर है उनको तीसरे दिन भी लगातार बंद रखा गया है।
हम्म हम्म
ऐसे में जो ट्रैफिक है पंजाब से आने वाले वाहन और जाने वाले वाहन, सारा का सारा जो ट्रैफिक है वो सादुल शहर के निकट जो पतली चेक पोस्ट है वहां ट्रांसफर किया गया है।
हम्म
ऐसे में लोगों को तकरीबन पैंतालीस से पचास किलोमीटर लंबा जो सफर है वो तय करना पड़ रहा है। इसके साथ साथ जो बसों का आवागमन है वो पंजाब सीमा में ही आकर बसें वहां से वापस जा रही हैं, तो लोगों को जो कम से कम तीन से चार किलोमीटर पैदल यात्रा भी करनी पड़ रही है। इसके बाद जब भारत बंद की बात आती है, कल जो किसानों ने भारत बंद का आह्वान किया है उसको लेकर जो प्रशासन लगातार किसानों से समझाइश कर रहा है। इस वक्त भी हम पुलिस थाना के लगभग बाहर ही खड़े हैं, तो अंदर जो थाना प्रभारी के साथ किसानों की वार्ता हो रही है और जो बात निकलकर सामने आई है कि किसान इस बात पर राजी हो गए हैं कि सड़कें जाम नहीं की जाएंगी। हालांकि गांवों से कोई भी जो सामान है, चाहे वो कृषि जिन्स हो, चाहे वो दूध हो, चाहे सब्जी हो, वो शहरों में नहीं आएगी और धान मंडी के अंदर जो कृषि जिन्सों की नीलामी है वो नहीं होगी।
हम्म
इसके साथ किसान है वो कल हर कस्बे के अंदर प्रदर्शन करेंगे और राष्ट्रपति महोदय के नाम एसडीएम के मार्फत एक ज्ञापन भी देंगे। ऐसे में जो चेक पोस्ट बंद होने के कारण जो लोगों को है वो का, काफी जो दिक्कतें हैं उनका सामना करना पड़ रहा है। जी
हाँ बिल्कुल, देखिए यहाँ पर अगर बात की जाए कुलदीप तो किस तरीके से प्रशासन की तरफ से इंतजाम किए गए हैं, चूंकि किसान लगातार अपनी मांगों को लेकर अड़े हुए हैं। साफ तौर पर उनका यही कहना है कि जब तक उनकी मांगें पूरी नहीं होती हैं वो हटने वाले नहीं हैं। ऐसे में एक बड़ी जिम्मेदारी प्रशासन की भी है किसानों को समझाने के लिए और माहौल को शांत रखने के लिए।
जी बिल्कुल, जो प्रशासन है वो लगातार समझाइश कर रहा है।
हम्म
जहां तक रोकने की बात है तो कि प्रशासन ने जो चेक पोस्ट है वहां पर लोहे के बैरिकेड्स लगाए हैं, सीमेंट के बैरिकेड्स लगाए हैं।
हाँ।
इसके साथ साथ जो एक लिंक नहर है, राजस्थान जो गंगानगर का इलाका है पंजाब से सटा हुआ है, तो वहां कई कच्चे रास्ते भी हैं, वह उन कच्चे रास्तों के ऊपर भी पुलिस का जाब्ता तैनात किया गया है। और एक जो लिंक नहर है जो दोनों राज्यों को जोड़ती है उसमें गंदा पानी डाला गया है।
हम्म
हालांकि किसानों का ये कहना है कि जो पुलिस के बंदोबस्त है वो काफी पुख्ता है, ऐसे में वे अभी ट्रैक्टर ट्रॉलियां नहीं लेके जाएंगे। इसके साथ साथ जो आज शाम को बैठक होने जा रही है उसका भी इंतजार किसान कर रहे हैं।
ठीक है, बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया कुलदीप इन तमाम जानकारियों के लिए।
जी।